Assalamu alaikum warahmatullah dear students. Hope you are fine and we are going to start lesson number 2 about chapter number 4 cells and tissues. Students cell का जो वर्ड है ज़ाहिर है <clears throat> ये पहली बार किसी ने नाम नहीं रखा होगा और फिर ये एक साइंटिफिक टर्म है और सारी दुनिया में एक्सेप्ट किया जा रहा है इसको तो इसके पीछे यकीनन एक HISTORY मौजूद है, ठीक है। और वो HISTORY जो है बेसिकली सेल के बारे में जो पहली जो ऑथेंटिक जो स्टेटमेंट्स सामने आई वो थी CELL THEORY, ठीक है। सो CELL THEORY कैसे फॉर्मुलेट हुई, वो कैसे बनी और उसके पीछे क्या-क्या जो है मनाजिल तय हुई सेल्स के हवाले से, इन जो नॉलेज है तो उस हवाले से आज हम डिस्कस करेंगे। So first of all take a look on the work of Greeks, ठीक है। ग्रीक्स जो थे यूनान के लोग थे। आपसे शायद इससे पहले थोड़ी सी बात इस पे हुई थी कि ग्रीक्स जो थे ये रिसर्च तो नहीं करते थे, लेकिन आ, बहुत सारी इन्होंने बातें ऐसी की जो मॉडर्न साइंस ने उनको सही तस्लीम किया, सही माना, ठीक है। और उसकी वजह ये थी कि ये लोग नेचर के बहुत करीब थे और नेचर से बहुत वाबस्तगी रखते थे और इन्होंने नेचर के हवाले से इवन के इंसान की जो सोल है, रूह है, उसके हवाले से भी बहुत सारी बातें प्रेडिक्ट की जो काफ़ी हद तक सही थीं, ठीक है। तो इसमें जो सबसे पहला नाम आता है एरिस्टोटल का, अरस्तु जिनको हम कहते हैं, जिन्होंने कंसेप्ट दिया था कि एनिमल्स और plant cells are somehow related, ठीक है, कि एनिमल्स और प्लांट सेल्स में कोई रिलेशन मौजूद है। अब देखें ये कितनी बड़ी बात थी कि उस वक़्त ना कोई माइक्रोस्कोप था और ना कोई जो है ऐसी रिसर्च सामने आई थी, ठीक है, लेकिन फिर भी इन्होंने कहा कि एनिमल्स और प्लांट्स के जो स्ट्रक्चर्स हैं इनमें रिजेम्बलेंस मौजूद है, ठीक है। इस कंसेप्ट ने ये एक क्वेश्चन जनरेट किया कि क्या कोई फंडामेंटल यूनिट ऑफ स्ट्रक्चर मौजूद है सारे ऑर्गेनिजम्स के लिए, ठीक है। इस बात ने ये सवाल पैदा किया और स्टूडेंट्स आप जानते हैं सवाल तो खुद आधा इल्म होता है, तो ये एक पेश गोई थी, एक प्रिडिक्शन थी कि आने वाले वक्तों में दुनिया जो है वो एक fundamental unit of structure of organisms तक पहुंचेगी, ठीक है। तो उसमें दरमियान में मुसलमान साइंसदानों का भी दौर आया, लेकिन उन लोगों ने जो मैक्रो लेवल पे काम किया, जैसे सर्जरी के अंदर और जैसे जो है वो उन्होंने <clears throat> बहुत सारी स्पीशीज़ के जो करेक्टरिस्टिक्स थे उनको सामने रख के एक्सप्लेन किया। लेकिन जो एक बहुत बड़ा माइलस्टोन था जो हमने पिछले लेसन में पढ़ा वो था इन्वेंशन ऑफ माइक्रोस्कोप, ठीक है। तो माइक्रोस्कोप की इन्वेंशन ने बहुत जो है वो एक बड़ा माइलस्टोन कवर कर दिया। वो इस तरीके से कि माइक्रो ऑर्गेनिज़म्स जिनको स्टडी करना इजी होता है और जिनकी स्टडी से हम मैक्रो ऑर्गेनिज़म्स, बड़े ऑर्गेनिज़म्स के बारे में बहुत सारी बातें सही सही प्रिडिक्ट कर देते हैं, तो वो स्टडी करना आसान हो गई due to the invention of microscope. और माइक्रोस्कोप 1595 में पहला माइक्रोस्कोप बना था। उसके बाद जो नाम आता है वो रॉबर्ट हुक का आता है, जिन्होंने 1665 में सेल्स को फर्स्ट टाइम डिस्क्राइब किया और उन्होंने ख़ुद एक माइक्रोस्कोप बनाया, ठीक है। आ, बहुत बड़ा नाम है इनका साइंस में, ठीक है, बहुत बड़ी इनके जो हैं कंट्रीब्यूशंस हैं। तो रॉबर्ट हुक ने ना सिर्फ खुद माइक्रोस्कोप बनाया बल्कि उस माइक्रोस्कोप के अंदर उसने स्लाइस ऑफ कॉर्क को, ठीक है, कॉर्क की जो छाल होती है लकड़ियों की, इसके ऊपर जो एक लेयर होती है बारीक सी, ठीक है, उनको उसने माइ-, उस माइक्रोस्कोप में रखा और ये उसकी डायग्राम भी आपके सामने नज़र आ रही है, ठीक है। तो उसने कहा कि जो लिविंग बॉडीज़ हैं ये तो छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स पर मुश्तमिल होती हैं। तो उसने उनको रिजेम्बलेंस दी हनी कॉम्ब के साथ, जैसे शहद की मक्खी का छत्ता होता है तो उसके अंदर भी छोटे छोटे कंपार्टमेंट्स होते हैं, तो कंपार्टमेंट्स को जो है सेलुली कहा जाता था उस वक्त की लैंग्वेज में। तो उन्होंने इनका नाम जो था, इन पार्टिकल्स का नाम सेलुली रख दिया, ठीक है। बाद में लियोन हुक एक नेचुरलिस्ट थे, इन्होंने बाकायदा तौर पर पॉन्ड वाटर को जब ऑब्ज़र्व किया माइक्रोस्कोप में तो इन्होंने अंदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स को पाया, ठीक है। तो उस वजह से ये बात बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गई कि भाई जितनी भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं ये स्मॉल पार्टिकल्स पे मुश्तमिल होती हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स नाइनटीन्थ सेंचुरी में बाकायदा तौर पर इस पर बहुत बड़ा जो है वो काम हुए, क्योंकि जो पिछले दो साइंटिस्ट का हमने ज़िक्र किया तो ये इनकी अपनी रिसर्च थी। उस वक़्त इस चीज़ की इम्पोर्टेंस को कोई भी दूसरे साइंटिस्ट नहीं जानते थे, लिहाजा इन्होंने सेल पर काम नहीं किया। लेकिन एक साइंस में, बायोलॉजी में एक नाम आता है लमार्क का, जिनके बहुत सारे जो हैं कंट्रीब्यूशंस बायो में मिलते हैं। तो इनकी बात थी कि जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, ये इनकी स्टेटमेंट लिखी हुई, no body can have life if its parts are not cellular tissues और not formed by cellular tissues, ठीक है। तो इन्होंने ये बात कही कि भाई लाइफ एग्जिस्ट कर ही नहीं सकी किसी बॉडी में जब तक कि उसके अंदर स्मॉल सेलुलर स्ट्रक्चर्स ना हों, ठीक है। फिर रॉबर्ट ब्राउन नामी ब्रिटिश बॉटनिस्ट थे, इन्होंने न्यूक्लियस को डिस्कवर किया। और स्टूडेंट इसमें एक बड़ा नाम आया 1838 में मैथियस श्लीडन, जो एक, एक बहुत बड़े बॉटनिस्ट थे, इन्होंने पहली स्टेटमेंट ऑफ cell theory दी। क्यों दी इन्होंने? क्योंकि इन्होंने सारे प्लांट्स को स्टडी किया, आ, सारे से मुराद ये कि प्लांट्स की मैक्सिमम स्पीशीज़ को स्टडी किया और बड़ी लंबी रिसर्च थी इनकी, और उसमें इन्होंने ये स्टेटमेंट दी कि all plant tissues या आप कह लें कि plant bodies are made up of cells ठीक है? तो इन्होंने पहली बार एक स्टेटमेंट दी जो सेल के हवाले से थी। इसके बाद उन्होंने एक साल के बाद जर्मन जूलॉजिस्ट शवान, जिन्होंने जो कि जूलॉजिस्ट थे, इन्होंने एनिमल्स पर रिसर्च करके ये स्टेटमेंट दे दी कि all animals are also formed of cells ठीक है? तो यहाँ से cell theory की बुनियाद पड़ी। इसके बाद 1855 में रुडोल्फ विर्शो एक जर्मन फिजिशियन थे, इन्होंने cell theory में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट का इजाफा किया। ये भी रिसर्च शुदा बात थी कि all living cells arise from the pre existing cells ठीक है? जितने भी लिविंग सेल्स हैं वो सारे के सारे प्री एग्जिस्टिंग पहले से मौजूदा सेल्स की डिवीजन से बनते हैं। और पास्चर, लुइस पास्चर जिनको माइक्रो ऑर्गेनिज्म माइक्रोबायोलॉजी का फाउंडर भी समझा जाता है, इन्होंने एक्सपेरिमेंटली रुडोल्फ विर्शो की बात को प्रूव कर दिया, ठीक है? तो इस तरह से, और इनके एक्सपेरिमेंट्स बहुत मशहूर हैं बायोलॉजी के अंदर, ठीक है? तो इस तरह से स्टूडेंट्स ये जो आपके सामने तीन स्टेटमेंट्स आ रही हैं, basically these are the cell theory, these are the fundamental postulates of the cell theory. So इसमें जो है फर्स्ट uh, पॉइंट आता है all organisms are composed of one or more cells, ठीक है? और इसके बाद दूसरा पॉइंट क्या आता है, cells are the smallest living things, या दूसरे लफ्ज़ों में basic unit of organisation of all organisms, ठीक है? और तीसरा पॉइंट जो भी हमने सीखा कि cells arise only by divisions in the previously existing cells, ठीक है? सेल्स पहले से मौजूदा सेल्स से ही बनते हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स आप लोगों ने वायरस, प्रियॉन्स और वायरॉइड्स के बारे में लास्ट लेसन में भी, लास्ट चैप्टर में भी पढ़ा था, यहाँ भी इनके बारे में इनका जिक्र किया गया है। So basically these are acellular particles, ये सेल नहीं होते हैं, इसी वजह से इनको फाइव किंगडम्स में कहीं कहीं भी इनको जगह नहीं मिलती। उसके बाद स्टूडेंट्स ये आपकी बुक में पेज नंबर फिफ्टी सेवन के ऊपर ये टेबल है, ये सारी हिस्ट्री को आ, सिर्फ ये एक टेबल डिस्क्राइब कर देगा और आपको इसी को प्रिपेयर करके आपकी इस टॉपिक की प्रिपरेशन भी हो सकती है, ठीक है। सो आपने इस टेबल को प्रिपेयर करना है और cell theory की स्टेटमेंट जो है उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना है। कल इंशाल्लाह कल से जो है नेक्स्ट लेसन से हम सेलुलर स्ट्रक्चर और उसके फंक्शंस के बारे में पढ़ना शुरू करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।